जय हिंद दोस्तों, देखा जाए तो भारत का सीमा विवाद आज से न होकर आज़ादी के समय से ही फलता फूलता वो मुद्दा है जिस पर कभी ध्यान नहीं दिया गया और आज हम जिस स्थिति में हैं उससे देश के संबंध और परिस्थिति दोनों अच्छे हालात में नहीं है, जिससे समस्याएं व टकराव होने से देश की आर्थिक स्थिति पर भी असर देखा जा सकता है। वैसे तो भारत का सीमा विवाद किसी एक देश से न होकर पाकिस्तान, चीन, नेपाल जैसे और भी कई देशों के साथ चलता रहा है, जिसमें से चीन भारत सीमा विवाद का मसला सुलझने का नाम ही नहीं ले रहा है। अगर चीन की बात करें तो चालबाज चीन की नज़रें भारत की नहीं बल्कि उसके जितने भी पड़ोसी देश हैं उन सभी पर नज़रें गड़ाए बैठा रहता है। उसकी नज़र में साम्राज्यवाद की कठपुतली सी ही बसी है जिससे वो आए दिन खेलता रहता है, लेकिन वो ये नहीं जानता है कि उसकी दशा क्या हो रही है। चीन खुद सात अलग-अलग टुकड़ों में बिखरने की कगार पर है। भारत चीन सीमा विवाद के चलते भारतीय सीमा से अपने बोरिया बिस्तर समेट लिए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। जैसा कि भारत चीन सीमा विवाद में एक नया मोड़ आया है, इसके तहत चीन ने अपने कदम की ओर खींच, खींच लिए हैं और देखा जाए तो इसने अपने बोरिया बिस्तर और सैन्य बल को भी अपने सीमा से पीछे खींचने का ऑर्डर दे दिया है। इंडिया और चाइना ने एलएसी यानी lineofactualcontrol पर इंडिया चाइना के बीच टेंशन खत्म करने का फैसला लिया है। एलएसी के ऊपर आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड किया गया है, एलएसी और एलओसी क्या होती है इन सभी के बारे में आपको चर्चा की गई है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। जैसा कि चीन ने गलवान वैली, पेंगोंग तेस लेक और हॉट स्प्रिंग गोगर के विवादित क्षेत्र से सेना को पीछे हटने का निर्देश दिया है। चीनी सेना या पीएलए पीपुल्स लिबरेशन आर्मी 2 किलोमीटर अब सीमा से पीछे हो गई है और पेंगोंग तेस लेक और हॉट स्प्रिंग गोगरा से भी चीन ने अपने टेंट उखाड़ लिए हैं। जैसा कि चीन ने ऑफिशियल तौर पे यह भी कह दिया है कि वह क्षेत्र में शांति बनाए रखने के लिए पीछे हट रहा है और ऐसा कुछ भी नहीं करेगा कि जिससे गलवान जैसे विवाद फिर से बढ़ें, क्योंकि इससे नुकसान कहीं ना कहीं भारत के साथ साथ चीन को भी होता है। और इंडिया ने ऑफिशियली यह भी कह दिया है कि हम दोनों देश शांति ही चाहते हैं। अब यह सब हुआ कैसे है और किसकी वजह से हुआ है, तो इंडिया की ओर से एनएसए अर्थात नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कौन है, तो आपको याद रखना है अजीत डोभाल साहब, जो कि भारत के टाइगर भी कहे जाते हैं और इन्होंने 7 साल तक पाकिस्तान में भी खुफिया तौर पर भारत के लिए कार्य किया है। इन्होंने चीन की ओर से वहां के विदेश मंत्री वांग यी, जो वहां के स्टेट काउंसलर भी हैं, उनसे बात की और यह कब हुई थी, तो 5 जुलाई की रात को यह पूरी बात हुई थी। जैसा कि शॉर्ट में आपको बता दें कि एलएसी का पूरा नाम होता है वास्तविक नियंत्रण रेखा। एलएसी इंडियन कंट्रोल्ड एरिया और चाइनीज नियंत्रित एरिया को अलग-अलग करने का भी कार्य करता है। भारत एलएसी को 3488 किलोमीटर लंबा मानता है, जबकि चीन इसे मात्र 2000 किलोमीटर तक का ही मानता है। और देखा जाए तो यह 3 पार्ट में बटा हुआ है। पहले हिस्से में आते हैं लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड वाला क्षेत्र, दूसरा सिक्किम और तीसरा जो क्षेत्र आता है इसका वो आता है अरुणाचल प्रदेश, जो एलएसी से सटा हुआ है।
अब हम पहले तो ये देख लेते हैं कि किन किन जगहों पर विवाद था जिस पर से चीन अब पीछे हटा है। सबसे पहले गलवान घाटी की बात करते हैं, जहां पर सबसे ज़्यादा टेंशन था और 15 जून को ही यहां पर एक खूनी झड़प हुई थी, जहां पर भारत के 20 भारतीय जवान शहीद हुए थे। गलवान रिवर की बात करें तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, गलवान नदी जो चीन की ओर से आती है, कहाँ से? चीन की ओर से आती है और कुछ किलोमीटर आगे श्योक रिवर में मिल जाती है। कौन सी? श्योक रिवर में lineofactualcontrol गुजरती है। इसके एक तरफ इंडिया का कंट्रोल है और दूसरी तरफ चीन का। देखा जाए तो अगर इधर इंडिया है तो दूसरी तरफ आपको चाइना देखने को मिलेगा। तो इससे कुछ दूरी पर श्योक नदी के किनारे आईटीबीपी का एक कैंप भी है जो एलएसी की निगरानी का कार्य करती है। इसके साथ ही indianarmy भी वहां पर तैनात रहती है। यहीं से दारबक, कौन सा? यहीं से दारबक दौलत बेग ओल्डी रोड भी जाता है, जिसे डीबीओ भी कहा जाता है, जो स्ट्रेटेजिक रूप से बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। वहीं दूसरी ओर एलएसी के दूसरी तरफ कुछ ही किलोमीटर पर चाइनीज आर्मी का भी कैंप बना हुआ है। चीनी फौज मई महीने से एलएसी पर डटी हुई है और मीडिया रिपोर्ट के अनुसार वह इंडियन टेरिटरी में थी। हालांकि बाद में पीएम नरेंद्र मोदी ने यह कहा था कि इंडियन इलाके में कोई भी नहीं घुसा है। तो यहीं पर चीन ने अपने टेंट भी जमाए थे और यहीं पर अपनी आर्मी को भी तैनात किया था। और आम तौर पर यह होता है कि इंडिया और चाइना की फ़ौज यहाँ पर पेट्रोलिंग अर्थात निगरानी कर, करने जाती है और अगर आमना सामना होते हुए तो एक दूसरे को झंडा दिखाकर वापस लौट जाते हैं। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ऐसा कहा गया है कि जून में एलएसी पर इंडियन टेरिटरी में ही आकर ये लोग बैठ गए थे। अब इंडिया के लिए दिक्कत यह थी कि ये पहाड़ काफ़ी ऊंचा है, अगर इसके ऊपर चीनी फौज आ गई और खड़ी हो जाती है तो इंडिया के आईटीबीपी कैंप और लेह दौलत बेग ओल्डी रोड पर चीन की सीधी नज़र रहती है। वो वहाँ से सब कुछ देख सकते हैं, जो कि भारतीय सीमा और भारतीय जवानों के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है और ऐसे में यह कैंप और रोड खतरे में आ सकता है। देखा जाए तो यह पूरी नदी घाटी क्षेत्र है और ऐसा भी नहीं है कि मैदान हो, तो किसी भी फौज के लिए यहाँ पर एक दिन भी रुकना बहुत ही मुश्किल होता है। और इससे पहले भी इस जगह पर चीनी आर्मी और indianarmy के बीच पीछे हटने अर्थात डिस्क्लेशन की भी बात हुई थी, लेकिन ऐसा कभी फॉलो नहीं हो पाया है। और जब indianarmy की एक टुकड़ी यही सब देखने गई कि चाइनीज़ आर्मी पीछे हटी है नहीं, तभी चाइनीज़ आर्मी ने भारतीय जवानों पर हमला बोल दिया था। और उसी वक्त दोनों आर्मी के बीच खूनी झड़प भी हुई थी, जिसमें भारत की ओर से 40 जवान शहीद हुए थे और सरकार की तरफ से ऐसा बताया गया था कि चीन के भी 40 जवान इसमें खत्म हुए हैं। लेकिन पुख्ता तौर पर देखा जाए तो चीन ने अपने सैनिकों की मौत के आंकड़े का कभी खुलासा नहीं किया है, ना ही इस बार और ना ही कभी वो अपने सैनिकों की मौत का कभी खुलासा करता है। और बाद में टेंशन तो जब बढ़ा और कई सैटेलाइट इमेज सामने आई जिसमें साफ दिख रहा था कि चीनी फौज के टेंट, बुलडोजर और फौज के जो कैंप हैं वो अलग ही दिख रहे हैं। तो यहीं से चीनी फौज 2 किलोमीटर अब पीछे हट गई है। अब दूसरी बात आती है पेंगोंग तेस लेक के बारे में। यह एक फिंगर एरिया है। कौन सा है? यह एक फिंगर एरिया है जो कि 1 से लेकर 8 तक है। दरअसल पहाड़ कुछ इस तरह का है कि ये फिंगर का शेप बनाता है और इस तरह से मुट्ठी बंद करने में आप समझ सकते हैं मुट्ठी बंद करने पर कैसा लगता है, जस्ट ऐसा ही शेप हो जाता है वहाँ पर जो एरिया है, इसलिए उसे फिंगर का शेप भी कहा जाता है। तो इंडिया का मानना है कि एल ए सी फिंगर 8 से गुजरता है और इंडिया वहाँ तक पेट्रोलिंग करता है, जबकि चीन का दावा है कि एल ए सी फिंगर 2 से ही गुजरता है और फिंगर 3 के बीच में I T B P का कैंप है जहाँ indianarmy हमेशा तैनात रहती है। तो चाइनीज़ आर्मी इसके पास तक चली जाती है। पिछले महीने यहाँ पर भी हिंसक झड़प हुई थी, पत्थरबाजी की भी कुछ चर्चाएं हुई थीं जिसमें कुछ जवान भी घायल हुए थे और इसके बाद फिंगर 4 पर चीनी आर्मी ने टेंट लगा लिए थे। तो इससे साफ मतलब था कि इंडियन एल ए सी के अनुसार यह 8 किलोमीटर अंदर थे। इसके अलावा एक द हिंदू की रिपोर्ट भी आई थी जिसके अनुसार ताज़ा अपडेट यह बताया गया था कि यहाँ से भी चीनी आर्मी ने टेंट अपने हटा लिए हैं। अब तीसरा क्षेत्र आता है या तीसरा टेंशन वाला जो इलाका है भारत के लिए वो आता है हॉट स्प्रिंग गोगरा। यहाँ पर भी I T B P का कैंप बना हुआ है। आपको यहाँ पर अमर शहीद लिखा हुआ भी दिखाई देगा। यहाँ पर जो बना हुआ है गेट वगैरह वहाँ पर अमर शहीद लिखा हुआ है। और मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार चीनी सेना इसके नज़दीक तक चली आई थी और मात्र कुछ चंद किलोमीटर की दूरी पर ही थी जहां पर इन्होंने अपने चीनी सेना के टेंट भी बना लिए थे। अब चौथा इलाका जो सबसे लास्ट में आता है वो आता है डेपसांग प्लेन्स। यहाँ से भी चीनी सेना पीछे हटेगा। दरअसल इसके पास ही लेह दौलत बेग ओल्डी रोज गुजरता है, तो यहीं से चीन पीछे हटेगा, लेकिन पहले पिछले 3 इलाकों में पीछे हटेगी, इसके बाद यहाँ से हटने का निर्णय होगा। लेकिन अब बात यह आती है कि चीन अभी पूर्ण रूप से हटा है या नहीं। ऐसा कहा तो जा रहा है कि उसने अपने बोरिया बिस्तर यहाँ से उठा लिए हैं, ठीक है। अब सवाल यह है तो ऐसा हुआ क्या था कि जिसकी वजह से चीन ने अपनी सेना को पीछे हटाने का फैसला लिया है। दरअसल इसकी एक वजह नहीं है और भी कई वजह रही हैं जिसकी वजह से ऐसा हुआ है। भारत की ओर से लद्दाख में मिलिट्री का बिल्डअप करना, हाल ही में भारतीय एयरफोर्स ने भी लद्दाख क्षेत्र में अपनी गतिविधियों को बढ़ाया था। इसके साथ ही 59 चीनी ऐप पर बैन लगाकर सरकार ने ट्रेड वार की स्थिति को भी बनाया था और पर्दे के पीछे सबसे बड़ी वजह थी रूस का समर्थन करना भारत को, जो कि चीन को एक सबसे बड़ा झटका लगने वाली बात थी। और एशिया में बड़ी संख्या में अमेरिकी फौज को भी तैनात कर दिया था अमेरिका ने, जिससे देखा जाए तो चीन कहीं ना कहीं एक अलग थलग पड़ता हुआ सा नजर आ रहा था। वहीं दूसरी ओर साउथ चाइना सी में चीनी टेरिटरी में अमेरिकी नेवी और एयरफोर्स की भी ज़बरदस्त गश्त बढ़ा दी गई थी। सबसे महत्वपूर्ण लास्ट बात यह आती है कि इंडिया चाइना के बीच डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल मीटिंग होना, जिसमें अजित डोभाल की भूमिका सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रही है, क्योंकि जब भी भारत के ऊपर कोई भी ऐसा खतरा सा लगता है या कोई बात बिगड़ती हुई आती है तब एकमात्र अजित डोभाल ही हैं जो पूरी उस समस्या को या उस स्थिति से निपटने का काम करते हैं। अब हम एक एक कर कर तीनों के बारे में जानकारी लेते हैं कि लद्दाख में मिलिट्री बिल्डअप कैसे हुआ और इससे जुड़े और भी जो फैक्टर हैं।
तो सबसे पहले मिलिट्री कमांडर लेवल पर यहाँ पर बात हुई थी, जिसमें डिस्क्लेशन के डिसीजन तो हो रहे थे लेकिन उसमें इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रहे थे। चीन ने ग्लोबल टाइम्स के माध्यम से बार-बार यह धमकी भी दी कि वह युद्ध अभ्यास कर रहा है। चीनी विदेश मंत्रालय ने तो कई बार ऐसे भी बयान दिए जो कि काफ़ी धमकी भरे थे। वहीं भारत की ओर से भी लद्दाख में तीस हज़ार सैनिकों को तैनात कर दिया गया था। इसके साथ ही एयर डिफेंस सिस्टम जो कि भारत का है आकाश, उसे भी सीमा पर तैनात कर दिया था। इसके साथ ही इसी वक्त एक सबसे अच्छी बात यह आती है कि भारत ने रूस को 33 फाइटर जेट, जिनमें सुखोई 30 एम के आई और मिग 29 है, इसके अलावा कुछ मिसाइल भी हैं, उन्हें ऑर्डर भी दे दिया है भारत ने। किसको दिया है तो आपको याद रखना है रूस को। इसके लिए कुल अड़तीस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए की डील हुई है। फ्रांस से राफेल फाइटर भी बहुत जल्दी लाने की तैयारी भी चल रही है और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दौरान खुद लद्दाख चले गए अचानक से और मिलिट्री बेस निमू में सोल्जर्स को संबोधित कर उनसे वहाँ के हालात का भी जायजा लिया। दूसरी बात आती है 59 चीनी ऐप्स पर प्रतिबंध लगाकर ट्रेड वार की स्थिति बनाना। गलवान घाटी में 20 भारतीय जवानों के शहीद होने के बाद चीन के खिलाफ गुस्सा पूरे देश में चल रहा है और बायकॉट चाइना की भी मुहिम जोर शोर पकड़ रही है। वैसे चीन हमारी ज़रूरतों के अधिकतर सामान में घुसा हुआ है, लेकिन लोगों ने चीनी सामानों को खरीदना कम कर दिया गया है और इसका असर भी अब थोड़ा-थोड़ा देखने में आ रहा है। वहीं दूसरी ओर केंद्र सरकार ने इसी दौरान टिकटॉक समेत 59 ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया था, जिससे चीन और चीनी अर्थव्यवस्था और ज़्यादा बौखला गई थी। समुद्री पोर्ट पर चीनी सामानों की इतनी गहन तलाशी ली जाने लगी कि वह वहीं पर रुक गया। बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट के जो टेंडर हुए थे चीन के साथ, वह भी रद्द कर दिए गए, जिनमें चीन की एक बहुत बड़ी भूमिका थी, जिनमें प्रमुख थे एक्सप्रेस वे के टनल का काम करना, पटना में गंगा पर ब्रिज बनाने का कार्य करना, महाराष्ट्र में इंडस्ट्री लगाने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए थे उसे भी स्थगित कर दिया। इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार ने कहाँ पर, आपको याद रखना है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने कानपुर और आगरा मेट्रो के लिए चीनी कंपनी को ठेका दिया था, वह भी करार रद्द कर दिया गया है। इसके अलावा भारतीय रेलवे ने भी चीन की कंपनी से अपना कॉन्ट्रैक्ट खत्म किया है। तो यह इंडिया की ओर से एक तरफा ट्रेड वॉर की तरह ही था जिसने यह काम किया है। हालांकि कुछ लोगों ने यह जरूर कहा था कि इससे चीन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उनके ग्लोबल एक्सपोर्ट का मात्र तीन परसेंट ही इंडिया में सप्लाई होता है। लेकिन ऐसे समय में जब कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरी दुनिया में डिमांड कम हो गई है, तो चीन में फैक्ट्री के करोड़ों जो मजदूर हैं वो बेरोजगार भी हुए हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो उसके लिए तीन प्रतिशत का एक्सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। अब तीसरी बात आती है कि पर्दे के पीछे रूस का साथ देना। इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार रूस खुलकर सामने तो नहीं आया है, लेकिन उसकी कोशिश के बाद ही चीन ने भारत के दस जवानों को छोड़ा था, वरना हालात और भी ज़्यादा बिगड़ सकते थे। और इसके बाद ही तेईस जून को आर आई सी अर्थात रूस इंडिया चीन की मीटिंग हुई थी, जिसमें तीनों देशों के विदेश मंत्रियों ने वर्चुअली मीटिंग के तौर पर हिस्सा लिया था।
देखा जाए तो रूस चाहता था कि तीनों देशों के बीच होने वाली आरआईसी पटरी से ना उतरे। कहने का मतलब यह है कि मीटिंग जरूर हो। उसके बाद से ही पर्दे के भीतर से एलएसी के टेंशन को कम करने की कोशिश में लगा रहा था कौन? चीन। हालांकि इंडिया चाइना के टेंशन से रूस को फायदा ही हुआ, क्योंकि देखा जाए तो अगर वह सपोर्ट ना करता तो भारत उसे अड़तीस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का जो फाइटर जेट और डिफेंस इक्विपमेंट है वह भारत उसे खरीदने का उससे सौदा न करता। अब बात आती है कि एशिया में बड़ी संख्या में अमेरिकी फौज की तैनाती। इंडिया चाइना टेंशन में रूस की इन्वॉल्वमेंट देखते हुए ही अमेरिका भी इस दौरान अचानक से सक्रिय हो गया और अमेरिका ने जर्मनी में तैनात फौज की कटौती करके पच्चीस हज़ार से अधिक सैनिकों को एशियाई इलाकों में तैनात कर दिया है। इसमें हिंद महासागर में एक आइलैंड, उस आइलैंड का नाम आपको याद रखना है, डिएगो गार्सिया में सैनिक और नेवी को भी तैनात कर दिया है। इसके अलावा साउथ कोरिया में अमेरिका ने कहाँ पर कहाँ पर है तो साउथ कोरिया में अमेरिका ने एयर डिफेंस सिस्टम थर्ड को भी तैनात कर दिया है। S four hundred defence system के ऊपर आपको भी वीडियो प्रोवाइड किया गया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं, जिसके बारे में एस फोर हंड्रेड के बारे में आपको पूरी विस्तृत रूप से जानकारी दी गई है। तो जब यह दोनों सीमा पर तैनात हुए हैं तो इससे चीन और परेशान हुआ और उसने बयान जारी करके इसके खिलाफ प्रतिक्रिया भी दे दी। और इतना ही नहीं, अमेरिका ने अपने नौ सैनिक बेड़े को प्रशांत महासागर में येलो सी के पास तैनात भी कर दिया, जो कि चाइनीज़ टेरिटोरी के पास में आता है। और इतना ही नहीं, साउथ चाइना सी में एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस निमित्स और USS Ronald Reagan aircraft carrier ने युद्ध अभ्यास भी प्रारंभ कर दिया था। और चार पाँच जून को ही परमाणु बम ले जाने में सक्षम अमेरिका के बी फिफ्टी टू एच बम वर्षक विमान के साथ अमेरिका के दस अन्य फाइटर जेट और निगरानी विमानों को रविवार को एक साथ दक्षिण चीन सागर में उड़ान के लिए भी भेज दिया है। वहीं दूसरी ओर चीनी नेवी ने इन फाइटर जेट्स को वापस जाने को बार-बार कहा, लेकिन ये जहाज़ यहाँ पर मिलिट्री एक्सरसाइज के लिए जारी रहे और इस एक्सरसाइज को कम करने के लिए भी चीन ने काफ़ी दबाव डाले, लेकिन अमेरिका कहाँ मानने वाला है ये तो हम सभी जानते ही हैं। अब जो यहाँ पर भारत और चीन के बीच बातचीत हुई थी उसका नतीजा क्या निकला था तो यह भी जानना जरूरी है। जैसा कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अजित डोभाल और वांग यी के बीच यह तय हुआ कि डोकलाम में चीनी सेना अब पीछे हट जाएगी और इसके बाद यूवी ड्रोन से इंडिया इसे देखेगा कि चीनी फौज पीछे हटी है या नहीं। तब आर्मी की एक टुकड़ी मौके का जायजा लेने जाएगी और जवान वहां पर विजिट करके कंफर्म करेंगे कि चीनी सेना अब पीछे हट चुकी है या नहीं। दूसरा आता है कि गलवान घाटी है, अब उसे बफर जोन बनाया जाएगा। जैसा कि अब कहा गया है कि गलवान घाटी है वह बफर जोन बनाया जाएगा। तो इस बातचीत में यह भी कहा गया है कि गलवान घाटी को बफर जोन बनाया जाएगा। और बफर जोन का मतलब क्या होता है, तो इसका अर्थ यह होता है कि कोई सेना यहाँ पर नहीं रहेगी और यहाँ पर दोनों तरफ से सिर्फ फौज ही पेट्रोलिंग कर पाएगी, लेकिन वह यहाँ पर रुकेगी नहीं। दूसरा आता है डेप्सोंग प्लेन्स या डेप्सोंग मैदान का क्या हुआ है। तो जैसा कि यहाँ से भी चीनी फौज अब पीछे हट गई है, लेकिन पहले तीन जगह कौन-कौन सी, गलवान घाटी, पेंगोंग तेस लेक और हॉट स्प्रिंग गोगरा से चीनी सेना पीछे हटी है, इसके बाद यहाँ से हटेगी।
तो यह थी पूरी चर्चा भारत चीन सीमा विवाद को लेकर, क्योंकि हाल ही में चीन ने भारत चीन सीमा से अपने कदम पीछे खींच लिए हैं और अपनी सेना को पीछे हटने के भी निर्देश दे दिए गए हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।